दोस्तों, स्वागत है आपका एक बहुत ही धमाकेदार और एक इंफॉर्मेटिव Podcast में। आज का Podcast मेरे उन बहन भाइयों के लिए जो blogging कर रहे हैं या फिर करने की सोच रहे हैं। बहुत सारे लोग blogging स्टार्ट करते हैं लोगों की वीडियोस देखकर, क्योंकि उसमें अर्निंग दिखाई जाती है कि भाई ये लाखों कमा रहा है, इसने blogging से करोड़ों कमा लिए, और वो अर्निंग से मोटिवेट होकर blogging स्टार्ट तो कर देते हैं, लेकिन blogging में सफलता हासिल नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि उन्होंने सिर्फ अर्निंग को देखकर स्टार्ट किया। अगर आप किसी की नॉलेज को देखकर स्टार्ट करते तो आप blogging में हंड्रेड परसेंट सफलता पा लेते। तो आज के इस Podcast में जो हमारे गेस्ट हैं, हम उनकी अर्निंग तो शेयर नहीं करेंगे, कमाने की बात करें तो वो अच्छा खासा blogging से कमा रहे हैं, काफ़ी टाइम से कमाते आ रहे हैं, लेकिन ये Podcast उन लोगों के लिए नहीं है जो सिर्फ वीडियो में अर्निंग देखने के लिए आते हैं। ये उन लोगों के लिए है जो वाकई में blogging से असली में सक्सेसफुल होना चाहते हैं, जो चाहते हैं blogging में इतना नाम करें कि उनके सभी सपने पूरे हो जाएं। तो ये Podcast देखने के बाद आपको blogging से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें क्लियर होंगी, जिन्हें देखने के बाद आपको लगेगा यार blogging सीरियसली में आसान है। तो ये वीडियो सिर्फ वो लोग देखें जो अर्निंग नहीं कुछ सीखने आए हैं। तो हम welcome करते हैं अपने चैनल के ऊपर अपने गेस्ट का, और मैं रिक्वेस्ट करूंगा उनसे, भाई अपने बारे में थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन दो, आपका क्या नाम है, आप क्या करते हो और कहाँ से हो।
राहुल जी, सबसे पहले आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आप अपने प्लेटफॉर्म पे लोगों के सामने लाए।
मोस्ट welcome.
और मैं अपने बारे में बता दूं, मैं एक ब्लॉगर भी हूं, यूट्यूब चैनल भी रन कर रहा हूं, साथ साथ जो है कुछ पीछे काम भी कर रहा हूं, जो मेरे लोग बहुत से पहले लोग जानते हैं, आप भी जानते होइएगा।
Okay, हाँ जी,
और यहाँ पे मैं आया हूँ आप लोगों को blogging से रिलेटेड बहुत सारे चीज़ें जो है आपके साथ शेयर करने के लिए, अपना जर्नी साथ साथ अपना एक्सपीरियंस। लोग अपने बारे में सिर्फ बढ़िया बढ़िया बात बताते हैं, यहाँ पर मैं ख़राब बात भी बताऊंगा और बढ़िया बात भी बताऊंगा जो आपको सही में लर्निंग देगा।
ओके,
एक्चुअली मैं समस्तीपुर बिहार से बिलोंग करता हूँ।
बिल्कुल भाई,
आप लोग जो है जानते हैं बिहार को जो है सबसे पिछड़ा एरिया माना जाता है, लेकिन अब मैं देख रहा हूँ धीरे धीरे लोग जो है रिमोट वर्क करते करते जो है अब लोग इस फील्ड में यहाँ पे आगे बढ़ रहे हैं, अपने नॉलेज का सही यूज कर रहे हैं।
ओके, हम्म हम्म,
तो अगर आप अपने स्किल और नॉलेज का सही इस्तेमाल blogging के दुनिया में करेंगे तो शायद आप भी आगे ज़रूर बढ़ेंगे।
बिल्कुल भाई।
चलिए
तो थैंक यू भाई अपनी ब्रीफ इंट्रोडक्शन के लिए। मैं आपसे अब स्टार्टिंग में सबसे पहले यही चीज़ पूछना चाहूँगा, क्योंकि blogging से रिलेटेड Podcast है। आपने blogging के लिए एक होता है ना कहीं से मोटिवेशन मिलना, पता लगना कि यार ये नाम का भी फील्ड होता है, तो आपको कहाँ से पता लगा blogging के बारे में और आपकी ये जर्नी कब स्टार्ट हुई?
जी, एक्चुअली ये कॉलेज टाइम की बात है।
ओके।
तो कॉलेज टाइम में वेब डेवलपमेंट का एक कीड़ा होता है सब में, चलो यार शुरू शुरू में इंटरनेट का आता है, यार क्या चीज़ है ये करते हैं।
हम्म हम्म
आजकल तो इंटरनेट पे सब कुछ अवेलेबल है और ख़ासकर यूट्यूब पे अभी तो तुरंत में एक क्लिक पे जो है बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है।
हम्म हम्म,
उस समय इतना कंटेंट नहीं हुआ करता था।
बिल्कुल भाई, कब कौन से ईयर की बात कर रहे हो आप ये?
बात 2009, 10, 11 की मैं बात कर रहा हूँ उस समय।
अरे ये तो हमारे वाला ही टाइम हो गया।
<laughs> जी जी जी, जिस समय याद होगा कि एक एसएमएस गपशप करके आता था, एक ग्रुप बनता था, ये बना ले कुछ तो लगता था बहुत बड़ा चीज़ कर लिए हैं कि बिना नंबर का मैसेज सबको ग्रुप में भेज रहे हैं, वो ज़माना।
<laughs> हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो उसी समय हुआ क्या, मतलब ऐसे है ना कि चलते चलते जो है सीख रहे हैं, कुछ कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
तो उस समय यूएस में ये सब काम चल रहा था। धीरे धीरे कुछ जो है न्यूज़ पोर्टल ये सब तो देखते देखते समझ में आया कि यार वेबसाइट से भी कमाता है लोग। उस समय यहाँ ना ऑनलाइन मतलब कि पेमेंट का भी ऑप्शन नहीं था उस समय इतना, नेट बैंकिंग सिर्फ था कि अगर कॉलेज का कुछ मतलब एग्जाम फी पे करना है तो नेट बैंकिंग के थ्रू पे कर सकते हैं, इसके अलावा ज़्यादा कुछ था नहीं कॉन्सेप्ट।
ओके। हाँ ये तो है। हम्म हम्म। हम्म हम्म, बिल्कुल।
तो अर्निंग तो दूर की बात है, लोग सोच भी नहीं पाता था कि अरे यार कमा भी लेंगे।
हम्म हम्म।
उसी समय मेरे कॉलेज के कुछ दोस्त और टीचर जो कह सकते हैं फैकल्टी है, उन्होंने कहा कि नहीं सच में होता है अर्निंग।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और वो क्या है कि मेरे जो टीचर, मतलब मेरा बैकग्राउंड तो कंप्यूटर साइंस से था नहीं, लेकिन कंप्यूटर साइंस वाले टीचर से मैं पूछ लिया कि सर ये बताइए कि सच में अर्निंग होगा, पैसा बैंक में आएगा या नहीं, सिर्फ इतना बता दीजिए, क्योंकि विश्वास नहीं है कि कोई अकाउंट में जो है पैसा भेज दे।
हम्म हम्म हम्म
वो बोले सच में आता है। कैसे?
हम्म
adsense से। adsense के बारे में मेरा एक दोस्त था, कॉलेज फ्रेंड ही, वो बोला कि adsense कुछ चीज़ होता है।
हम्म
वो भी अर्निंग नहीं किया था, सिर्फ वो कहीं से सुना था।
हम्म हम्म
जब मैं जाना, देखा, पोर्टल खोला, adsense का ऑफिशियल वेबसाइट खोला, समझ में आया, टीचर ने कंफर्म कर दिया कि पैसा सच में आएगा।
हम्म
और इसके बाद जब इस पीछे लगे तो फिर बात लास्ट में जो है पैसा आ गया, तब जाके ही माने कि हाँ सच में आता है।
हम्म हम्म। तो भाई एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा, अर्निंग तो चलो हम डिस्क्लोज नहीं करेंगे क्योंकि लोग अर्निंग से ज़्यादा मोटिवेट तो होते नहीं हैं, जस्ट टाइम पास करते हैं। तो मेरा एक सवाल आपसे ये है, जब हम blogging स्टार्ट करते हैं तो blog से जब हम मेहनत करना स्टार्ट करते हैं और उसके बाद जो आपको अपनी फर्स्ट अर्निंग रिसीव हुई थी, तो इस बीच की क्या ड्यूरेशन थी? क्योंकि कई लोगों को जल्दी मिल जाती है, मुझे छः सात साल लगे थे 2009-10 में स्टार्ट करने के बाद 2016 में मेरी पहली अर्निंग आई थी। तो आपको कितना टाइम लगा था वो टाइम एक बार बताओगे रफली एस्टिमेट?
हाँ, लगभग एक साल लग गया था। हाँ, एक साल लग गया था। उस समय ना आपको याद होगा कि कोई या क्राइटेरिया नहीं था कि आपको जो है हर हाल में जो है मतलब अप्लाई करेंगे, ये क्राइटेरिया होगा तब जाके अप्रूवल होगा।
ओके। हम्म हम्म हम्म।
सबको अप्रूवल था।
उस टाइम मिल जाता था, कॉपी पेस्ट पे भी अप्रूवल था।
हाँ, adsense अप्लाई करो, हाँ हाँ कुछ भी करो अप्रूवल ही था, ऑटोमेटिक लगता था अप्रूवल है।
हम्म हम्म
सिर्फ पिन घर पे आया, उस पिन को वेरीफाई कर लीजिए, सौ डॉलर जिस दिन पुर जाएगा उस दिन हो जाएगा।
हम्म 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 हम्म
तो लगभग लगभग एक साल लग गया था मेरा पहला सौ डॉलर घर पे आने में। वो भी चेक, याद होगा आप, पहले चेक से आता था घर पे।
ओके। हम्म हम्म हम्म। हाँ जी।
हाँ, सिटी बैंक का।
तो भाई तो भाई अब एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा, बहुत सारे लोग blogging स्टार्ट करते हैं जो कि कोई बड़ी बात नहीं है। blog बनाना मैं आज के टाइम में कहूँगा इतना आसान है जितना घर बैठे आराम से चाय पीना होता है, इतना आसान आजकल blog बनाना हो गया है।
सही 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 बात है, सही बात है,
लेकिन blog को सक्सेसफुल बनाना, blog से कुछ कमाना, blog का नाम बनाना, वो सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है। तो आज हम इन्हीं टॉपिक्स पे बात करने वाले हैं। तो भाई मैं आपसे स्टार्टिंग में एक चीज़ पूछना चाहूँगा कि आपके अकॉर्डिंग अगर कोई भी blogging स्टार्ट कर रहा है 2024 में, तो उसको माइक्रो निच पे स्टार्ट करना चाहिए या फिर जैसे यूट्यूब पे ट्रेंड चला हुआ है न्यूज़ blog का या मल्टी निचेस का, तो आपके अकॉर्डिंग क्या बेस्ट रहता है blogging के लिए?
एग्जैक्ट।
अभी करंट में तो मैं कहूँगा माइक्रो नीच पे चलिए, काम करिए।
ओके ओके।
इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अब जो है ना टारगेटेड अब काम होना शुरू हो गया है।
हम्म हम्म।
ये अगर आप भी एक्सपीरियंस किए होइएगा तो जिस पे सारे कैटेगरी के कंटेंट लिखा हुआ है ना, अब धीरे धीरे देखिए ओवरऑल आपको और हमको सभी ब्लॉगर भाई को इतना ध्यान रखिए कि टारगेट करना है कि यूजर से, मतलब यूजर जो है हमारे वेबसाइट पे ट्रैफिक आएगा कैसे, और वो आएगा सर्च इंजन से।
हम्म हम्म। हम्म
सर्च इंजन को ध्यान में रख के काम करिएगा, आपका ठीक रहेगा। अब न्यूज़ की बात करते हैं तो ये अलग चीज़ हो जाता है, क्योंकि आपको कम्प्लीटली जो है ट्रेंड न्यूज़ है तो कुछ भी लिखते चलिए।
ओके। हम्म हम्म।
मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि सब लोग जो है न्यूज़ blog ही बनाइए और न्यूज़ का ही डालिए, नहीं तो फिर एक समय ऐसा आएगा कि वो टेम्पररी है, अर्निंग किए और इसके बाद फिर घर बैठ जाइएगा।
हम्म हम्म
लॉन्ग टर्म में चलना है तो अब एक टारगेट करके चलना होगा और बिजनेस का रूप देना होगा कि भाई बिजनेस करना है तो चलो यार एक चीज़ का पहले करते हैं, उसको एकदम पीक पे ले जाते हैं, तब जा कर के दूसरे बिजनेस में हाथ डालेंगे।
हम्म हम्म हम्म
ऐसा नहीं है कि एक साथ सारे बिजनेस को शुरू कर दिए, राइट।
बिल्कुल बिल्कुल। तो भाई आ, हम थोड़ा प्रैक्टिकली बात करते हैं, जैसे कि माइक्रो निचेज आपने बोला, तो लोगों को दिक्कत होती है माइक्रो निचेज रिसर्च करने में, तो आप कुछ टिप्स देना चाहोगे अपने एक्सपीरियंस के आधार पे कि माइक्रो निचेज लोग कैसे इजी वे में फाइंड कर सकते हैं जो प्रॉफिटेबल हों?
हम्म हम्म। कुछ नहीं भाई, मैं सीधा सी कहता हूँ माइक्रो नीच इतना आसान है। लोग कहते हैं कि भाई ये मैं कर, काम करूँ, ये रिसर्च करूँ, इतना करूँ। अभी क्रिप्टो का ट्रेंड चला था, चला था या नहीं चला था?
हम्म हम्म। बिल्कुल भाई।
क्रिप्टो में जो स्पेसिफिक कोई पार्टिकुलर क्रिप्टो का चला था, इस पर मैं वीडियो बना रहा था जिस समय जिस क्रिप्टो के बारे में फ्रॉड हो रहा था, तो मैं एक वीडियो बनाया था, वो ट्रेंड नहीं हुआ था शुरू में, और जब उसके बाद में खुलासा हुआ ना तो वीडियो एकदम टॉप पे चला गया, ट्रेंड होना शुरू हो गया नेशन वाइज, है ना।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म
तो उसी तरह से जब आप न्यूज़पेपर, सबसे बढ़िया मैं तरीका करता हूँ, पर डे आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, आर्टिकल पढ़ते हैं, ट्विटर चलाते हैं, कोई एक टॉपिक दिमाग में बैठा लीजिए कि कौन सा चीज़ ट्रेंड कर रहा है और क्या इसका भविष्य अगले दो साल है।
हम्म हम्म हम्म
मैं दो साल का ले रहा हूँ, क्योंकि आपको रैंक करने में अगर नए नए ब्लॉगर हैं तो आपको हो सकता है दिक्कत हो सकती है।
हम्म टाइम लगेगा।
अब बस इतना करिए और टारगेट करिए, ढेरों मिल जाएगा।
हम्म
बस आसपास की चीज़ को देखिए कि भाई ये चीज़ ज़्यादा यूज हो रहा है, इसके बारे में ज़्यादा लोग बात कर रहे हैं, चलेगा, अच्छा चलेगा, इस तरह से।
हम्म ओके। तो भाई अब मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन इसी आप जो हमारी ये कम्युनिकेशन हुई इसी में से निकल के आता है। जब एक नया ब्लॉगर होता है, चलो blog सेट कर लिया, सब कुछ कर लिया, तो जब हम कंटेंट लिखते हैं, कंटेंट लिखने से पहले रिसर्च जो होती है, जैसे कि कीवर्ड रिसर्च हो गई, तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि चलो कीवर्ड रिसर्च भी कर लेते हैं, मैं भी वीडियोस डालता हूँ, बहुत सारे लोग डालते हैं कि चलो ये कैसे करनी है, लेकिन लोग आर्टिकल लिख देते हैं। उसके बाद भी मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो हमारे सब्सक्राइबर है, 400-500 आर्टिकल लिख दिए, अब कीवर्ड्स भी ऐसे फाइंड किए उन्होंने जिस पे लो अथॉरिटी वेबसाइट भी रैंक कर रही थी, कंटेंट भी अच्छा लिख दिया, लेकिन उसके बाद भी उनका सवाल होता है भाई ट्रैफिक नहीं आ रहा। तो ऐसे लोगों को आप क्या सजेस्ट करना चाहोगे कि वो कहाँ पे गलती कर रहे हैं, क्या चीज़ें उनको फॉलो करनी चाहिए?
देखिए, आप एसईओ की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे अब एसईओ के फील्ड में इतने साल से आप भी हैं, नौ से लगभग 2009 से आप भी हैं, एक्सपीरियंस एक बात किए होइएगा।
हम्म हम्म बिल्कुल।
कभी कभी ऐसा सिचुएशन आता है कि कोई ऐसा पोस्ट है, बहुत बढ़िया लिखे हैं, सब कुछ बढ़िया लिखे हैं, आप डिफ़िकल्टीज भी देख लिए, सब कुछ कर लिया, रैंक नहीं होता है।
हम्म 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 हम्म
ये चीज़ आपको अब देखना पड़ेगा, गूगल का कोई अपडेट आया है, कुछ मिस कर रहे हैं वहाँ पे, आपकी ऑथोरिटी क्या है, क्योंकि ओवरऑल आपको देखिए कोई भी यूजर होगा आपको पहले पेज पे आएगा, जिसका blog आया देखेगा, अदरवाइज चला जाएगा।
हम्म हम्म
हम सब गलती क्या करते हैं, सोचते हैं कि मैं सब कुछ लिख दिया हूँ ना, अब सिर्फ मेरा blog ही आगे जाएगा, ये गलती कर देते हैं।
हम्म हम्म हम्म
आप कंटिन्यूअसली जो है आप लिखते चलिए, लेकिन एक चीज़ आप यहाँ पे कर रहे हैं, चार चार सौ पोस्ट लिख दिए हैं, तो जब तक कोई मिस आप नहीं कर रहे हैं, कुछ मिस्टेक नहीं कर रहे हैं, गूगल के जितने अपडेट आ रहे हैं उसके गाइडलाइंस के अनुसार नहीं चल रहे हैं, तब तक मतलब उसके अनुसार से अगर नहीं चल रहे हैं तो आपका blog कितना भी लिखा रहेगा ना, आप अपने आप अंदर झांक के देखिए कि सच में मेरा कंटेंट उतना है या मुझे लग रहा है कि मैं बहुत बढ़िया लिखा हूँ, दुनिया को नहीं लग रहा है।
हम्म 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 ओके।
जैसे मैं अपनी एक इससे रिलेट कर देता हूँ, मेरे यूट्यूब चैनल पे मैं वीडियो डालता हूँ, लोग पर्सनली बात करते हैं, बोलते हैं कंटेंट बहुत बढ़िया है, लेकिन मिलियंस में व्यू छोड़िए, ज़्यादा लाख में व्यू नहीं जाता है, राइट।
हम्म हम्म हम्म
मुझे पता है क्या गलती है, मेरे अंदर से पता है।
हम्म
मैं भी अगर क्लिक बेट कर को कुछ ऐसा कर लूँ तो मेरे पे भी अच्छा खासा व्यू जाएगा, लेकिन जिस चीज़ को मैं टारगेट कर रहा हूँ ना, वहाँ पे उतना व्यू नहीं आएगा, क्योंकि मल्टी कैटेगरी यहाँ पे हो चुका है, ऑलरेडी इसमें जा चुके हैं।
हम्म
अब इस चीज़ को मैं चेंज नहीं करना चाहता हूँ।
हम्म
यही चीज़ मेरे कुछ blog के साथ हुआ, नए नए blog में बनाया, वहाँ पे इतने दिन से मैं काम कर रहा हूँ, फिर भी कुछ blog जो है अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है।
ओके। हम्म हम्म
अब यहाँ पे क्या कहिएगा, तो कुछ चीज़ें कुछ चीज़ें गूगल बैकग्राउंड में काम कर रहा होता है और वो चीज़ इम्प्लीमेंट कर देता है, बताता नहीं है।
सही बात है। हम्म
कभी कभी जो है इम्प्लीमेंट बाद में करता है, बता पहले देता है। इस चीज़ को थोड़ा थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा।
वैसे हम्म वैसे भाई मैं एक चीज़ मान के चलता हूँ, मुझे इतना मेरा खुद का एक्सपीरियंस बोलता है, अगर आप किसी चीज़ पे टारगेटेड होके काम करते हो, मतलब एक टॉपिक आपने पकड़ लिया और आपने ठान ली कि मैं इस अपने आप से प्रॉमिस कर लिया कि मेरे इस blog के ऊपर मैं जो भी लिखूंगा इस टॉपिक से रिलेटेड दुनिया की कोई भी प्रॉब्लम हो मैं उसका सॉल्यूशन बहुत अच्छे वे में लिखूंगा, लोगों को अच्छी जानकारी दूंगा, तो दुनिया की कोई ताकत आपको ग्रो करने से नहीं रोक पाएगी।
हम्म हम्म। हाँ,
सिंपल सी चीज़ है।
एकदम एकदम यही यही बस अपने दिल से दिल से सोचिए कि ये सबसे बेस्ट सॉल्यूशन मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ।
हम्म हम्म
एक समय ऐसा आएगा कि ये गूगल की मजबूरी हो जाएगी कि आपके ऊपर ट्रैफिक भेजे, मजबूरी।
हम्म हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। तो भाई मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है कि बहुत सारे लोग blogging करते हैं, स्टार्टिंग में उनको बैकलिंक्स में बहुत दिक्कत होती है। बैकलिंक्स देखो, कहीं हम किसी को बोलें कि चलो आप ही हो, जैसे आपको किसी ने बोला भाई मेरा blog अच्छा है, इन्फॉर्मेशन भी अच्छी है, मुझे बैकलिंक दे दो, तो ब्लैक बैकलिंक्स ऐसे तो मिलते नहीं है। तो क्या blogging के अंदर आपके अनुसार आज के टाइम पे बैकलिंक्स मायने रखते हैं, या फिर अगर हम क्वालिटी पे फोकस करें तो हम छोटे से blog को बड़े लेवल पे लेकर जा सकते हैं?
देखिए, मैं फिर से कह रहा हूँ, हमेशा से अपने वीडियो हर जगह मैं बोला हूँ, जहाँ भी बोला हूँ, बैकलिंक्स रियल में मायने रखते हैं।
हम्म हाँ वो तो है खैर।
वो है बैकलिंक का सीधा सा मतलब है राहुल भाई कितने बढ़िया हैं, ये चीज़ मुझे जितने ज़्यादा लोग बताएंगे उतना अथॉरिटी बिल्ड होगा कोई प्रोडक्ट लेने के लिए, राइट।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल। हम्म हम्म
लेकिन इसका मतलब ये नहीं गलत तरीके से मैं बुलवाना शुरू कर दूं कि भाई राहुल भाई बढ़िया है, बढ़िया है, बढ़िया है, और वो एक समय आएगा कि पता चल जाएगा सबको कि राहुल भाई के बारे में ना बुलवा रहा है लोग।
हम्म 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 हम्म
तो जेन्युइन तरीके से काम करते रहिए अपने आप। एक चीज़ बैकलिंक बनवाने का मैं तरीका ढूंढा हूँ।
हम्म
अगर कंटेंट आपका यूनिक और कुछ ऐसा है ना आज के डेट में, मतलब ये नहीं कर रहा हूँ कि कॉपी पेस्ट या कहीं से देख लिए, मेरे से सुन लिए, आपसे सुन लिए और लिख डाले, ऐसा नहीं।
हम्म हम्म
कुछ चीज़ें वेल रिसर्च्ड है, कोई आर्टिकल ऐसा है जिसका तोड़ नहीं है, मजबूरी हो जाएगा सारे न्यूज़ पोर्टल के बड़े बड़े ब्लॉगर को कि आपको बैकलिंक दे, क्योंकि यहाँ पे कॉपीराइट नाम का चीज़ है।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म
आप चेक करेंगे मेरा कंटेंट कोई कॉपी कर रहा है, उसको भी डर है, इतना बड़ा मान लीजिए बिजनेस खड़ा कर लिया है, अब वो जो है कॉपी करेगा, डुप्लीकेट करेगा, उसको पेनलाइज गूगल कर देगा, तो वो गलती नहीं करेगा।
हम्म हम्म बिल्कुल।
और अगर नए ब्लॉगर है ना तो बैकलिंक को थोड़ा सा थोड़ा सा ध्यान हटाइए और बाकी चीज़ पे काम करिए, क्वालिटी पे, और शुरुआत में क्वांटिटी भी देखना पड़ेगा।
हम्म हम्म ओके। हम्म हम्म। तो भाई एक चीज़ और मैं आपसे पूछना चाहूँगा, जब क्वांटिटी की बात हो रही है, देखो एक ना लोगों की साइकोलॉजी होती है कि भाई मैंने सौ पोस्ट लिख दिए और मेरा रैंक दो तीन ही कर रहा है। तो देखो मुझे तो पता है कि मैंने जितने भी blog बनाए या हम जितनों पे काम कर रहे हैं, इनफैक्ट यूट्यूब की भी बात करें कि अगर आप सौ चीज़ें करते हो ना तो सौ की सौ आपकी वायरल होंगी, ये तो भूल जाओ। तो आपके अनुसार जो लोगों की साइकोलॉजी है कि भाई मैं इतनी पोस्ट लिख रहा हूँ, सब कुछ मैंने रिसर्च करी, बहुत अच्छे से मेहनत करी और गूगल के अनुसार काम किया, लेकिन मेरे सारे आर्टिकल रैंक नहीं कर रहे, तो आपके अनुसार क्या रेशो रहती है कि हम इतने आर्टिकल लिखते हैं तो उसमें से इतने रैंक करेंगे, क्योंकि सारे तो नहीं करेंगे और ये चीज़ लोग नहीं समझते, तो आपकी इस चीज़ पे क्या राय है?
देखिए यहाँ पे मैं खुद फील किया हूँ और मैं ये बात जानता हूँ कि सारे के सारे छोड़िए फिफ्टी परसेंट भी रैंक नहीं करेंगे।
<laughs> बिल्कुल भाई बिल्कुल।
अगर चूंकि कंपटीशन इतना ज़्यादा है ना, इतना सिर्फ चेक करना है कि पर डे कितने डोमेन रजिस्टर हो रहे हैं, इसी से अंदाज़ा लग जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
अभी हम लोग का वीडियो कोई देखें, कोई नए ब्लॉगर आए जो पहले से चला रहे हैं, बहुत अच्छी बात, नए लोग आए, चलिए इसके बाद जाएंगे एक नया blog सेटअप करेंगे, वो भी रिसर्च करेंगे, सीखेंगे और इसके बाद वो भी कंपटीशन में उतर जाएंगे, जेन्युइन है।
हम्म हम्म हम्म
तो इस तरह से जो है यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि मेरा कंटेंट सबके सब रैंक अगर नहीं कर रहा है तो किसी ना किसी का तो कर रहा है। आप चेक कर लीजिए, जो टॉपिक पे आपका रैंक नहीं कर रहा है उसका रैंक कर रहा है, उसके बहुत सारे फैक्टर हैं।
हम्म
ऐसा मत सोचिए कि उसका कंटेंट और मेरा कंटेंट उससे बेहतर है, बाकी फैक्टर हैं।
हम्म हम्म
डोमेन अथॉरिटी भी मायने रखता हुआ है, उसको विश्वास है ना।
बिल्कुल।
अभी अच्छा आज के डेट में अगर कोई फेमस राइटर है, अगर वो कोई नॉवेल लिखे सो, और नया नया एक राइटर आया है सो, आप सबसे पहले किसका बुक उठाइएगा?
हम्म हम्म फेमस का।
फेमस का। तो गूगल भी सबसे पहले रिकमेंड उसको कर रहा है।
बिल्कुल।
गूगल को समझते समझते समय लगेगा कि नहीं आप इस फील्ड के जो है ना बॉस हैं, तब जा कर के आपके, तब भी नहीं टोटल के टोटल रैंक होगा, तब भी नहीं होगा।
एक्चुअली भाई आपकी इस बात से मैं भी ऑडियंस को एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि देखो, आप जब नए आते हो ना blogging में, तो ये चीज़ मत सोचो कि हम आज से ही या दो एक महीने में हमारी अर्निंग स्टार्ट हो जाए। हो जाती है, अच्छी बात है, एफर्ट्स करो, लेकिन मैं इसके लिए हमेशा एक एग्जाम्पल देता हूँ। आप अपनी मार्केट में, अपने गांव, शहर जहाँ भी रहते हो, आपको कोई ना कोई दुकान ऐसी मिलेगी जो आज से पचास साल, सत्तर साल, सौ साल पुरानी है और लोगों पे उसका ट्रस्ट होता है, लोग वहीं जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो क्वालिटी अच्छी दे रहा है और काफ़ी पुराना है। अगर आप ये सोचो मैं सेम चीज़ की दुकान खोलूँ, मिठाई की कोई दुकान है जिसकी दिन की, महीने की लाखों की कमाई होती है, और आप ये सोचो मैं भी उसी की तरह मिठाई की दुकान उसी के बाजू में खोल लेता हूँ और मेरी दुकान चलेगी। अब वो बैठा है इंसान साठ सत्तर साल से मार्केट में, उसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी, आप उसको कैसे टक्कर दोगे? आपकी सोच अच्छी है कि मैं कमा लूँगा, लेकिन उसके लिए आपको मार्केट में पुराना होना पड़ेगा और मिठाई उससे बेटर बनानी पड़ेगी, प्लस प्राइजेस भी आपको कम रखने पड़ेंगे, तो आप कंपटीशन दे सकते हो। मतलब मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन अगर आप ये सोचो कि यार मैं डायरेक्टली टक्कर दे दूंगा, तो भाई आप बेवकूफ़ हो। यही सेम चीज़ blogging में होती है, आपको टाइम देना पड़ेगा। और वहाँ पे जैसे मार्केट थी, मार्केट में लोगों का ट्रस्ट था, ऐसे ही blogging के अंदर गूगल हमारी मार्केट है, गूगल लोग हैं हमारे। अगर गूगल हमें देखेगा हमारे blog को और समझेगा कि हाँ यार ये पुराना है और धीरे धीरे क्वालिटी भी अच्छी दे रहा है, इसके blog पे दो चार लोग भी आ रहे हैं तो वो सेटिस्फाइड होके जा रहे हैं, तो गूगल आपको पुश करेगा और ज़्यादा हायर रैंकिंग्स में। जैसे मार्केट में होता है, दो तीन कस्टमर आए, क्वालिटी अच्छी लगी, उसके बाद दस को जाके और बताएंगे। सेम चीज़ यहाँ पे वर्क करती है, लेकिन पेशेंस लगता है, चीज़ें रातों रात नहीं होती हैं।
सही सही, एकदम सही बोले।
तो भाई अब आपको बहुत सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी कि आपको blogging में काम कैसे करना है। तो अजय भाई मैं आपसे एक चीज़ और पूछना चाहता हूँ, जब कोई नया ब्लॉगर स्टार्ट करता है तो उसके माइंड में काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, उन काफ़ी सारी में सबसे ज़्यादा पीक पे होती है वो होती है पैसा, और उस पैसे की वजह से वो जिस चीज़ पे फोकस करना होता है उस चीज़ पे फोकस नहीं कर पाता। तो मैं आपसे एक चीज़ पूछता हूँ, अगर किसी ने न्यू blog स्टार्ट किया तो जब वो blog स्टार्ट करता है तो डेली का उसको क्या डिसिप्लिन बनाना चाहिए कि डेली के कितने आर्टिकल लिखे, क्वालिटी पे फोकस करे या क्वांटिटी पे फोकस करे। तो कुछ ऐसा अमाउंट बताओ कि डिसिप्लिन भी बना रहे कि पार्ट टाइम कोई कर रहा है पढ़ाई के साथ साथ, जॉब के साथ साथ, तो डेली के या महीने के हम कितने टारगेटेड आर्टिकल्स रख सकते हैं कि जो हमें लिखने चाहिए blog पे।
देखिए, जो लोग जो है स्टडी कर रहे हैं, नए नए आए हैं, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, आप क्या करिए, टारगेट में रख लीजिए कि मुझे एक पोस्ट, ज़्यादा नहीं, एक पोस्ट लिखना है, लेकिन पूरी तरह से कीवर्ड रिसर्च करके लिखना है।
ओके।
और आप लिख करके सब कुछ करके और फिर अपने जो भी शेड्यूल है बाकी काम करते रहिए।
ओके। हम्म।
जब आपको लगे कि नहीं सफिशियंट मेरे पास कंटेंट आ गया है, तब जा कर के आप सोचिए कि आगे।
ओके। हम्म। हम्म।
हाँ, एक चीज़ मैं कह रहा हूँ यहाँ पे, एनालिटिक्स को आप गौर करते चलिएगा हमेशा।
हम्म।
अगर कभी एक भी ट्रैफिक आया, दो भी आया, दस भी आया, सौ भी आया, अगर यूजर आ रहे हैं ना, तो अब एनालिटिक्स को जो है पकड़िए, उससे रिलेटेड कंटेंट लिखिए, क्योंकि गूगल में अगर एक भी पेज इंडेक्स हो गया है तो हो सकता है गूगल को एक सिग्नल मिल रहा हो कि इस कैटेगरी का कंटेंट इस डोमेन पे, मतलब इस blog पे अवेलेबल है, तो ज़्यादा से ज़्यादा होगा।
हम्म। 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 बिल्कुल।
और एक फ़ायदा होगा, सेम रिलेटेड अगर कंटेंट है, एक पोस्ट पे कोई आ गया और उसी से रिलेटेड कंटेंट को देखने के लिए दूसरा रुक गया, मतलब कि यूजर ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपके blog पे समय दिया ना, तो एक तरह से संजीवनी हो जाएगा आपके नए blog के लिए एकदम से।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो एक पोस्ट पर डे, लेकिन क्वालिटी वाला, बाकी आगे जाके जैसे।
बिल्कुल। हम्म। ओके। ओके ओके तो भाई कीवर्ड रिसर्च का जैसे आपने बोला, तो बहुत सारे लोगों के पास जैसे पेड टूल्स का पैसा नहीं होता, तो उसके लिए हम प्रेफर करते हैं एचआरएफ का free keyword generator, Google auto suggest, इन सब का यूज़ करने के लिए। तो अकॉर्डिंग टू यू अगर हम आपसे पूछें क्या कोई इनके अलावा आपको फ्री का टूल पता हो, बिकॉज सबका एक्सपीरियंस अलग होता है, रिसर्च अलग होती है, प्लस
हम्म। अ, नील पटेल का याद होगा एक, हाँ उसका भी यूज कर सकते हैं।
Uber Uber suggest. Okay okay okay
वैसे तो मैं सीधा इसके बाद कीवर्ड आईओ करके आपको मिलेगा, समझ गए।
okay okay.
सीधी सी बात है कि सबका जो है एक लिमिट होता है। मैं आपको एक सजेशन देता हूँ, जितने भी नए ब्लॉगर दोस्त हैं, मैं आपको एक ही बात कहना चाहूँगा कि आप पाँच छः पॉपुलर जो है कीवर्ड रिसर्च टूल का उठा लीजिए, उसका ट्रायल वाला तो छोड़ दीजिए, फ्री वाला जो रहता है, ट्रायल वाले में हो सकता है आपको जो है कार्ड डिटेल मांग दे, आपको डर लग जाए, कोई बात नहीं है।
हम्म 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 हम्म
फ्री वाले लिए एक लिमिट रहता है कि चलिए आप दस पाँच इतना कर सकते हैं।
ओके।
सबका उठा उठा करके थोड़ा थोड़ा ट्राई करिए और काम करिए।
हम्म
और सबसे बेहतर गूगल का जो पुराना नाम कीवर्ड प्लानर था, अब नाम चेंज हो गया, आपको याद होगा, सबसे बेहतर उसका है, उसका उठाइए, काम करिए।
हम्म हम्म
और अगर बिजनेस के रूप में काम करना चाह रहे हैं ना, सच में मैं बता रहा हूँ भाई राहुल भाई, अगर इसको सीरियस वे में काम करना चाह रहे हैं तो आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा हर हाल में।
हम्म हम्म हम्म
आप ये आज, आज के डेट में ये नहीं सोच सकते हैं चलो यार टाइम पास के लिए कुछ नहीं मिल रहा है, बैठे हुए हैं।
हाँ पहले हम्म
ऐसे लोग अगर आ रहे हैं ना, बैठे हुए हैं और चलो कुछ कर लेता हूँ, तब तो भूल जाइए blogging, एकदम जेन्युइन में कह रहे हैं।
हम्म हम्म हाँ बहुत कंपटीशन है अगर आप सिर्फ टाइम पास के लिए आ रहे हो तो।
बहुत कंपटीशन के साथ साथ बहुत मेहनत लगता है यहाँ पे आज के डेट में।
बिल्कुल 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 भाई।
बिजनेस है ना भाई, आप बिजनेस के रूप में बड़ी बड़ी कंपनियां, आप गौर किए होइएगा, मैं एक एग्जांपल देता हूँ, स्टॉक मार्केट से रिलेटेड फाइव पैसा हो गया, आप गौर किए होइएगा, ये पूरा स्टॉक से रिलेटेड ना अपना एक blog सेटअप करके रखा हुआ है और रैंक कर रहा है।
हम्म। बिल्कुल भाई।
और सबकी मजबूरी है, चूँकि ऑलरेडी इसके पास इतना पैसा है कि ये बैकलिंक खरीद करके बैठा हुआ है।
हाँ। हम्म हम्म
लोगों की मजबूरी हो गई है कि इसको बैकलिंक दे भी, क्योंकि ये प्रोडक्ट सेल कर रहा है, इसके पास अपना प्रोडक्ट है।
हम्म हम्म।
अब इसके पास इतना बैकलिंक्स है, इसके पास अच्छे अच्छे राइटर हैं, एसईओ एक्सपर्ट हैं, ये उस फील्ड का क्या है, सारे कीवर्ड पे जो है अपना जो है पोजीशन बना के बैठा हुआ है।
यही काम न्यूज़ कंपनीज ने किया हुआ एनडीटीवी वगैरह कितने भी को <laughs>
एक एनडीटीवी इतना गंदा किए हुए है, ये ये छोड़िए ना, मूवी रिलीज, मैं आपको इस पे भी एक थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ।
हाँ।
जो लेटेस्ट मूवी रिलीज हो रहा है ना, कंटेंट कुछ नहीं है उसके पास, वो एक पेज बना के बैठा हुआ है और सब जितने भी लीक हो रहे हैं मूवी वेबसाइट, वो सबका नाम के साथ टैग लगा रहे हैं, टाइटल लिख रहे हैं, सब कुछ लिख रहे हैं।
हम्म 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 बिल्कुल नहीं है। हाँ। हम्म हम्म।
क्या कर रहे हैं भाई आप? स्तर लेवल तो गिरा दिए हैं ना।
बस वही है यार, मैंने कुछ ऐसे शब्द भी देखे हैं जो हम वीडियो में नहीं बता सकते।
<laughs>
कुछ जैसे होते हैं ना एमएमएस वगैरह की टाइप की चीज़ें होती हैं।
नहीं बता सकते हैं। हाँ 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 हाँ।
एनडीटीवी भाई, क्योंकि उन कीवर्ड्स पे मिलियंस में ट्रैफिक है, एनडीटीवी ने वो भी चीज़ें डाली हुई हैं।
हम्म।
तो आज के टाइम पे blogging में इतनी ज़्यादा मैं कहूँगा कंपटीशन और भाग दौड़ है कि अगर आप सिर्फ ये सोच के आ रहे हो, हमने तभी बोला स्टार्टिंग में सिर्फ अर्निंग देखकर आप स्टार्ट करोगे तो वो चीज़ मत करो भाई। blogging प्योरली मेहनत है। आपको छः महीने से एक साल आप ये सोच के चलो मैं सीख रहा हूँ, जैसे हम कोई डिग्री करते हैं, और सीखना सीखना वो नहीं होता भाई कि गधों की तरह चलते रहो, क्योंकि लोग आज के टाइम पे blogging में क्या करते हैं, लिख रहे हैं तो लिख रहे हैं, चाहे ट्रैफिक नहीं आ रहा।
सीख रहे हैं। हाँ हाँ हाँ। <laughs>
भाई जो किया है उसको भी तो देखो कि मैंने क्या गलती करी है। एक गलती को जिंदगी भर करोगे तो आप उसमें परफेक्ट हो जाओगे, आपको पता भी नहीं लगेगा कि मैं गलती करता हूँ। तो जितना काम किया मूव फॉरवर्ड, देखो अपने एनालिटिक्स को देखो, सर्च कंसोल को देखो कि भाई क्यों मैं रैंक नहीं कर रहा हूँ, रीज़न फाइंड करो और उसके बाद जब रीज़न मिलेगा उसको ठीक करो, फिर आगे लिखना शुरू करो।
सही बात है,
ये चीज़ करते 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 तब आप एक प्रो, हाँ, Pro ब्लॉगर तब बनोगे।
सही बात है। एक्सपीरियंस लेते लेते हैं।
अगर आप सिर्फ लिखते जाओगे और अपने काम को जज नहीं करोगे तो आप ब्लॉगर नहीं बनोगे, सिर्फ एक मजदूर की तरह लग रहे हो जिसको उतनी मेहनताना भी नहीं मिलेगा जितनी उसने मेहनत कर दी। तो सिंपल सी चीज़ है।
अगर राहुल भाई, अगर इतना आसान रहता, अपने देश में कितना बेरोजगारी है, सब सब यही नहीं कर लेता, कर लेता।
बिल्कुल भाई, बिल्कुल।
<laughs>
लेकिन भाई एक चीज़ है, देखो blogging से पैसा बनता है, ये तो आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ, सबको पता है, लेकिन सभी नहीं कमा पाते।
हाँ, हंड्रेड परसेंट अच्छा खासा।
बात तो वही है ना, क्यों? अब उसमें गलती blogging की नहीं है, गलती हमारी नहीं है, गलती उन लोगों की है क्योंकि वो समझते नहीं है, अर्निंग से मोटिवेट होते हैं। तो भाई मैं एक चीज़ आपसे एक चीज़ पूछ लेता हूँ, आजकल यूट्यूब पे जितने भी Podcast देखोगे वहाँ पे लोग क्या है अर्निंग्स दिखाते हैं और फालतू की बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लोगों को सीखने को नहीं मिलता। जैसे कि हम blogging की प्रॉब्लम्स पे बात कर रहे हैं, तो आप ऐसे लोगों को क्या मैसेज देना चाहोगे जो अर्निंग को देखकर काम स्टार्ट करते हैं?
हम्म हम्म।
भाई मैं पहले ही कह देता हूँ ना, आपको शॉर्ट टर्म जो है मोटिवेशन जो है ना वो ले डूबेगा, ले डूबेगा।
हम्म हम्म। <laughs> बिल्कुल।
हाँ ये ठीक है, दिमाग में बैठना है, आपको सिर्फ इतना कंफर्मेशन चाहिए होता है पैसा आता है या नहीं आता है, सीधी सी बात है।
हाँ। हम्म हम्म।
अगर सिर्फ जान गए आता है, अब ये मत देखिए कि उसको इतना आता है। ये हो गई बात क्या, जो इसको ना एक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम भी कह सकते हैं लोगों के साथ अभी है कि लोग सीधा से देख रहे हैं कि फलाना कितना कर रहा है, उसके पीछे भाग रहे हैं, भाग रहे हैं पीछे में।
हम्म हम्म हम्म
भाई तुम क्या कर लोगे सो पहले देखो, पता है कि इतना अर्निंग होता है, जब पता हो गया ना तो अब बाकी चीज़ को छोड़ दो।
हम्म
अब ये मत देखो कि वो लाख में कमा रहा है, करोड़ में कमा रहा है, कितना कमा रहा है।
हम्म
सिर्फ इतना देखो कि मतलब बिजनेस की तरफ से देख लीजिए कि यार भविष्य में क्या गूगल रहेगा।
हम्म
अगर गूगल रहेगा ना तो आप भी रहोगे, सीधी सी बात।
बिल्कुल।
अब एफर्ट लगाओ, कमा सकते हो, बहुत कमा सकते हो।
हम्म हम्म
अब बहुत सारे लोग क्या है ना आज के डेट में अर्निंग रिपोर्ट दिखा करके बता करके उसको जो एक तरह से मतलब अंदर से जो है एक आग दिखा मतलब जला दिया, ठीक है ना।
हम्म हम्म हम्म
अब उसके दिमाग में जो है इल्यूजन चल रहा है कि मैं इतना कमाऊंगा, ठीक। अब वो शुरू किया, अब देखिए कहाँ से रूट कॉज दिखा रहा हूँ कि लोग फेल क्यों होते हैं, क्योंकि उसके दिमाग में फलाना तो कमा रहा है महीने के दस लाख रुपया ना, अब मेरा यहाँ तो ट्रैफिक ही नहीं है।
हम्म
वो जो है मोटिवेशन जो है शॉर्ट टर्म हुआ, इसके बाद गिर गया।
हम्म
क्यों गिर गया?
हम्म
क्योंकि उसके दिमाग में था दस लाख का महीना आता है, मेरा तो यहाँ पे एक डॉलर भी नहीं आ रहा है, ट्रैफिक ही नहीं रहा है, तो मेरे लिए नहीं है।
हम्म
अब वो बंदा गाली देगा कि blogging जो है ना बेकार चीज़ है।
हम्म
जस्ट लाइक शेयर मार्केट हो गया, शेयर मार्केट में पैसा कमा रहा है ना भाई, कमा रहा है ना, बहुत पैसा कमा रहा है,
बिल्कुल भाई। बहुत है भाई, बहुत है। मैंने खुद ने खुद ने मैंने भाई आधे घंटे में सत्ताईस हजार कमाए थे।
कमाए हैं ना। आप अब कहेंगे कि मैंने कमाया।
बिल्कुल।
अब यहाँ पे मान लीजिए जैसे आप बता दिए कि आधे घंटे में सत्ताईस हज़ार कमाए।
हम्म
अब जो नया बंदा होगा उसके दिमाग में मैं बता रहा हूँ कि क्या होता है अर्निंग रिपोर्ट से कितना ज़्यादा नुकसानदायक है।
हम्म
अब उसको लगेगा सत्ताईस हज़ार तो इस ये राहुल भाई ने कमा लिया, चलो मैं करता हूँ, उससे नहीं हो रहा है।
हम्म
अब वो शेयर मार्केट को गाली देगा।
नहीं होगा, क्योंकि उससे पहले मैं खुद बोलता हूँ मैंने डेढ़ साल मेहनत भी करी है, डेढ़ साल कुछ नहीं कमाया। सेम।
अगर अगर दस लाख दस लाख महीना आप कमा रहे हैं, अगर कोई बता रहा है कि मैं दस लाख कमा रहा हूँ blogging से, तो भाई देखो कि वो दस लाख कमाने के लिए वो क्या किया है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये मैं एक चीज़ यहाँ पे राहुल भाई बताना चाहूँगा, इस चीज़ का सोल्यूशन है ना, अगर हम लोगों का जो भी वीडियो देख रहे हैं तो आचार्य प्रशांत का एक वीडियो है इस पर बहुत बढ़िया। ये मोटिवेशनल का जो बिजनेस चल रहा था ना, जितने भी मोटिवेशनल गुरु हैं ये सबका बिजनेस चल रहा था, जो एक तरह से स्कैम का रूप ले रहा था, इसका खंडन वो बहुत बहुत अच्छे तरीके से किए हैं कि ये कितना नुकसानदायक है, लोगों को जो है धकेला कहाँ जा रहा है और असली जो काम करना है उस काम को लोग कर नहीं पा रहे हैं, और ये मोटिवेशन को दिमाग में रख करके जो करना था वो भी और गंदे तरीके से कर रहे हैं।
हम्म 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 तो भाई मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा अपनी ऑडियंस को कि देखो लाइफ में आप किसी से भी मोटिवेट होते हो, अच्छी बात है। सिर्फ आप एक ये चीज़ देख लो कि भाई आपने किसी का Podcast देखा, आपको पता लगा कि ये ऑनलाइन मेथड है, इससे पैसा बनता है, आपको इतना कंफर्म हुआ, उसके बाद आप जी तोड़ मेहनत करो उस चीज़ को सीखने के लिए, बिना दिमाग में ये बिठाए कि हाँ उसने इतना पैसा कमाया, हो सकता है आप उसका हज़ार गुना कमा लो।
हाँ।
अपने टारगेट्स रखो, बुरी बात नहीं है कि भाई मैं ये चीज़ शुरू कर रहा हूँ, इससे दस करोड़ रुपए कमाऊंगा मैं, टारगेट रखो, बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन उसको करने से पहले आपको सीखना पड़ेगा। जैसे मैंने बोला सत्ताईस हज़ार आधे घंटे में कमाए, कहने को सत्ताईस हज़ार आधे घंटे में एक बहुत बड़ी अमाउंट होती है और लोग लाखों भी कमा रहे हैं, लेकिन वो कमाने से पहले मैंने डेढ़ साल स्टॉक मार्केट को सीखा भी है, अब भी सीख रहा हूँ, तो वो चीज़ भी तो देखो ना।
कमा रहे हैं। और आगे भी आपको सीखना है।
हाँ वो तो है ही है। देखो जिसने सीखना बंद कर दिया वो अपने फील्ड में डेड हो जाएगा, सिंपल सी चीज़ है। तो ये मत सोचना हम blogging में चलो पैसा कमाने लग गए, मेरे दस लाख रुपए महीने आ रहे हैं, और आपने सब कुछ सीखना बंद कर दिया, आपने गूगल अपडेट्स पे निगाह रखनी बंद कर दी, तो अगले ही महीने आप दस लाख से जीरो पे आ सकते हो।
<laughs>
मेरे दोस्त ये गूगल है, ये आपको एक करोड़ से एक डॉलर पे लाने में टाइम नहीं लगाएगा। तो इसलिए अपडेट्स पे ध्यान रखो।
सही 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 बात।
गूगल का जो पोर्टल है अपडेट्स के लिए, वहाँ पे आप अपना बुक मार्क में सेव करके रख लो, आपको जैसे ही लगता है डेली आप चेक कर सकते हो, उनका न्यूज़ लेटर ज्वाइन कर सकते हो, आपको पता रहे कि भाई क्या-क्या अपडेट आ रही हैं। या फिर यूट्यूब चैनल्स पे बहुत सारे पे बहुत सारे ब्लॉग्स हैं जो इस चीज़ पे, अ, बताते हैं टाइम टू टाइम, उन हाँ उनको आप सब्सक्राइब कर लो, वो आपको मेल में पता लग जाएगा कि ये अपडेट आई, आप वहाँ से जाके सीधा पढ़ लो।
अपडेट देते हैं, अपडेट देते हैं।
तो निगाह रखो, blogging इज प्योरली रिसर्च है, जहाँ पे आप अगर स्किल्स को जनरेट करोगे, रिसर्च करोगे, आपको कोई नहीं हरा सकता। तो अजय भाई आपसे एक चीज़ और पूछना चाहूँगा मैं, बहुत सारे लोग जैसे होस्टिंग की बात होती है, तो आपसे मैं पूछना चाहूँगा, मेरे पास भी बहुत सारे लोगों के मैसेज आते हैं कंपनीज के, कोई सौ रुपये में होस्टिंग दे रहा है, बीस बीस रुपये में होस्टिंग दे रहा है, तो आपके अकॉर्डिंग सबसे बेस्ट होस्टिंग कौन सी है जो एज अ ब्लॉगर यूज़ कर सकते हैं लोग स्टार्टिंग में?
सही सही। हम्म हम्म। हम्म हम्म। देखिए, आपको आता है, मेरे पास भी मेल आता है कि भाई बता दो मेरा, और मैं जानता हूँ कि वो पैसे भी देंगे, लेकिन मुझे नहीं बताना है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हम्म, हम्म।
मैं जिसको यूज करूँगा उसको बताऊँगा कि अरे यूज किए और सच में वैल्यू फॉर मनी लगा।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
अब बेस्ट तो मार्केट में आप भी जानते हैं कि जब बढ़िया वाला यूज कर रहे हैं तो बढ़िया का उससे बढ़िया तो कुछ नहीं है। आपको देखना पड़ेगा कि जितना पैसा मुझे लग रहा है ना होस्टिंग में, पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, उसके अनुसार आपको रिटर्न मिल रहा है या नहीं मिल रहा है।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
जितने नए ब्लॉगर हैं उनको अगर मैं पहले दिन कहूँगा कि आपको प्राइवेट सर्वर लेना है, क्या होगा, कर पाएंगे?
बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, बिल्कुल नहीं भाई।
नहीं कर पाएंगे। शेयर्ड से शुरू करना होगा।
हम्म, हम्म,
शेयर्ड में अब टेक्निकल मैं बात बताता हूँ, मैं hostinger को ज़्यादा रिफर करता, प्रेफर करता हूँ।
हम्म,
और यहाँ इसलिए कर रहा हूँ कि hostinger के साथ एक टेक्नोलॉजी ज़्यादा एडवा-, मतलब एडवांटेज लेके आया है कि इसके पास जो वेब सर्वर है ना वो लाइट स्पीड है। सेम प्राइस में यही अगर दूसरी कंपनी जो पहले देख रहे थे अपाचे सर्वर करके होता था, आप देखिएगा अगर टेक्निकल चीज़ देखेंगे, गूगल पे सर्च भी करेंगे, दोनों में कंपेयर देखेंगे तो कितना मिली सेकेंड का फ़र्क है।
बिल्कुल। हाँ हाँ।
सेम चीज़ में, सेम प्राइस रेंज में, सेम चीज़ में अगर लोड उतना दिया जाता है तो लाइट स्पीड वेब सर्वर ज़्यादा परफॉर्म करता है, बहुत कम समय में डेटा को सर्व कर देता है।
हम्म बिल्कुल।
तो hostinger जो अभी इतना ज़्यादा पॉपुलर इंडिया में हुआ ना, इसका रीज़न ये है कि इसके प्रोडक्ट भी अच्छा खासा परफॉर्म कर रहे हैं।
बिल्कुल।
शेयर्ड होस्टिंग लेते हैं, आपको फील नहीं होगा शेयर्ड होस्टिंग।
ओके।
और एक चीज़ साथ में मैं ऐड करना चाहता हूँ भाई, क्लाउड फ्लेयर, ये दोनों को साथ ले लीजिए और इसके बाद ना जब पैसा अच्छा खासा आना शुरू हो जाए तब जा कर के जो है अपना आगे जो है इन्हेंस करिएगा, मतलब कि प्लान को अपग्रेड करिएगा।
हम्म हम्म
लेकिन शुरुआत hostinger से कर सकते हैं, काफ़ी है।
हम्म ओके। तो दोस्तों अगर आपने डिसाइड कर लिया है कि आप भी blogging की जर्नी स्टार्ट करोगे, अर्निंग से मोटिवेट होकर नहीं, आपको ये पता है कि blogging से पैसा बनता है और आप मेहनत करके कमाना चाहते हो, तो आपको उसके लिए होस्टिंग तो लेनी पड़ेगी। और होस्टिंग के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा जो कि हमारा affiliate link है। अब आप इस लिंक से परचेस करोगे तो आपके मन में आ रहा होगा हमें क्या बेनिफिट, आपको तो बेनिफिट हो जाएगा। तो आपको जो बेनिफिट होगा मैं आपको बता देता हूं। जब आप होस्टिंग लोगे हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक से, आपको मिलेगा एक्स्ट्रा दस परसेंट का डिस्काउंट, जो कि एक बहुत बड़ी बात होती है। इसके साथ साथ आपको हम जो blog बनाओगे उसमें जो हम थीम यूज करते हैं, यानी जिससे हमारा blog अच्छा लगता है, वो पेड थीम है अड़तालीस सौ रुपए की, वो हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे अगर आप हमारे डिस्क्रिप्शन के लिंक से लेते हो। तो आइए मैं आपको बताता हूं आपको होस्टिंग कैसे खरीदनी है, कौन सा प्लान लेना है, वो एक बार मैं आपको बता देता हूं। तो दोस्तों जैसे ही आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने hostinger की ये वेबसाइट खुल जाएगी। अब इस वेबसाइट की सबसे खास बात क्या है hostinger की, यहाँ पे आपको पूरे साल सेल मिलती है, मतलब आपको होस्टिंग पे डिस्काउंट हमेशा मिलेगा। लेकिन कई बार साल में ऐसे मौके आते हैं जहां पे आपको बहुत ज़बरदस्त डिस्काउंट मिलता है, जैसे कि इस टाइम पे मानसून सेल का, सून सेल का मिल रहा है सतहत्तर परसेंट। तो आपको यहाँ पे स्टार्ट नाउ के बटन पे क्लिक करना है, आपको चार प्लान दिखेंगे। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ आपको कौन सा प्लान लेना चाहिए। जैसे कि हमने अजय भाई के साथ डिस्कस किया था कि यहाँ पे अगर आप बिल्कुल स्टार्ट कर रहे हो अभी अभी, आपके पास अभी आइडिया नहीं है blogging का, आप सीखोगे, तो यहाँ पे सिंगल प्लान है, प्रीमियम प्लान है, तो आपको जाना चाहिए प्रीमियम प्लान के लिए। ठीक है, सिंपली मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, जब blog बनाएंगे उसके लिए डोमेन और होस्टिंग की ज़रूरत होती है, तो प्रीमियम प्लान के अंदर ये जो प्रीमियम प्लान है आपको फ्री में डोमेन नेम मिलेगा। ठीक है, फ्री में डोमेन नेम मिल जाएगा। इसके साथ साथ आप इस प्लान के अंदर सौ वेबसाइट बना सकते हो, सौ blog बना सकते हो, तो ये भी एक बहुत अच्छी बात है। तो एक नाम आपको फ्री में मिलेगा और आप बिल्कुल इसको देखकर अपना एक blog बना लोगे। अब blog बनाना कैसे है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में कोर्स का बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा, आप उस कोर्स को देखकर फ्री में बना सकते हो। तो यहाँ पे आप चूज करोगे जैसे प्रीमियम प्लान को, अगर आपका बजट नहीं है, थोड़ा कम बजट है, तो सिंगल प्लान के लिए भी जा सकते हो, वो आपकी चॉइस है। अब यहाँ पे जैसे ही आप इसको चूज कर लोगे तो यहाँ पे आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। ये आपसे पूछेगा आपको कितने टाइम के लिए होस्टिंग चाहिए।
डोमेन हमारा एक साल के लिए होता है जो आपको फ्री मिलेगा, एक साल बाद रिन्यू कराना पड़ेगा। होस्टिंग को अगर आप ज़्यादा टाइम के लिए लेते हो तो यहाँ पे आपको अच्छा डिस्काउंट मिल जाता है। जैसे कि चार साल की होस्टिंग है, अगर आप हमारे लिंक से इसको ओपन करते हो और उसके बाद यहाँ पे डिस्काउंट डालते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे डिस्काउंट कोड डाल दिया अपने नाम से, ठीक है, ये आपको कोड याद कर लेना है या फिर आप देख के लिख सकते हो। जैसे ही आप ये डिस्काउंट लगाओगे तिहत्तर सौ छः की होस्टिंग पैंसठ सौ पिचहत्तर की हो जाएगी चार साल की, जो कि आपको बहुत सस्ती पड़ेगी। अब आपके पास पैसे नहीं है तो आप टू इयर्स के लिए जा सकते हो, जो कि आपको हमारे लिंक से पड़ने वाली है पैंतालीस सौ बासठ की। अगर आपके पास पैसे बिल्कुल भी नहीं है तो आप एक साल के लिए जा सकते हो, जो आपको पड़ेगी सत्ताईस सौ नब्बे की। वन मंथ की मत लेना। और एक चीज़ और बता देता हूँ आपको, अगर अफोर्ड कर सको तो लेना, बिकॉज blogging में कंपटीशन बहुत है। आपके अंदर खुद कॉन्फिडेंस हो तो परचेज करना, मेरे कहने पे मत करना। टोटल आपका डिसीजन है, मैं जस्ट आपको गाइड कर रहा हूँ। तो जैसे ये हो जाता है, इसके बाद आपको यहाँ से गूगल से क्लिक करके अपनी कोई जो जीमेल आईडी हो जिससे आपने कभी hostinger पे अकाउंट ना बनाया हो, उससे यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यूपीआई या जो भी मेथड आपके पास है वहाँ क्लिक करके आपको सबमिट सिक्योर पेमेंट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपकी डोमेन और होस्टिंग खरीद जाएगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, होस्टिंग का भी और कोर्स का भी, जहां से आप अपने blog को बना सकते हो। तो भाई एक चीज़ और पूछना चाहूँगा मैं, बहुत सारे लोगों के मेरे पास सवाल आते हैं, मैं खुद भी आंसर करता हूं, लेकिन चलो Podcast blogging पे हो ही रहा है तो आप भी बता सकते हो इस चीज़ के बारे में कि लोग बोलते हैं कि चलो हमने hostinger से प्लान ले लिया, छोटा प्लान ले लिया शेयर्ड, तो अगर मेरी वेबसाइट पे लाखों का ट्रैफिक आ जाता है तो क्या वो उस प्लान वो झेल पाएगा या फिर मेरी वेबसाइट क्रैश हो जाएगी?
जी। हाँ हाँ।
तो इस बारे में आप क्या कहना चाहोगे?
तो भाई एक बात आपको पता है, लाखों का ट्रैफिक आने वाला है ना, तो इन्वेस्ट कर दो।
हम्म हम्म।
अच्छा प्लान उसी hostinger से भी, hostinger के पास है ना, सारे प्लान हैं, ऊपर वाला प्लान ले लीजिए।
हम्म हम्म। नहीं, जो नॉर्मल जैसे नहीं पता किसी को और एकदम से मान लो थोड़ा बहुत आना शुरू हो गया, तो कितना जो नॉर्मल हमारी होस्टिंग होती है, जो नॉर्मल हम प्रीमियम प्लान लेते हैं, कितनी होस्ट कितना ट्रैफिक झेल सकता है आपके अकॉर्डिंग?
हम्म हम्म। देखिए अभी तो मैं शेयर्ड यूज कर नहीं रहा हूँ, जो बात है, अभी मैं क्लाउड यूज कर रहा हूँ।
ओके ओके।
और आप भी जानते हैं कि जब प्रीमियम वाले में जाते हैं, प्रीमियम कंपनी का जो है प्रोडक्ट लेते हैं, तो वो ऑटोमेटिकली जो है जैसे जैसे ट्रैफिक आते रहता है आपको चार्जेस करते रहेगा, आपको उसका टेंशन नहीं लेना है कि मेरा जो है ये रुक जाएगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
मतलब बैंडविड्थ, ओवरऑल आपका कहना है कि बैंडविड्थ की बात चल रही है कि आपको जो है इतना ज़्यादा यूजर एकाएक आ गए तो अब जो है मेरा बैंडविड्थ ख़त्म हो गया, अब लिमिट ख़त्म हो गया, अब क्या होगा, है ना।
ओके। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म
hostinger में ये चीज़ है कि जैसे ही आपका लिमिट ख़त्म होगा, पहले बात तो आप जो प्लान लिए गए नए ब्लॉगर हैं, इतना ज़्यादा ट्रैफिक आएगा ही नहीं, और जिस समय आपके पास ट्रैफिक आएगा उस समय आपके पास मतलब पैसा है, और जैसे ही पैसा आता है तो मैं आपको सलाह दूंगा, अर्निंग आपका शुरू होता है, hostinger हो या दुनिया का कोई भी वेब होस्टिंग कंपनी हो, आप अपना प्लान जो है अपग्रेड कर लीजिए, रैम बढ़वा लीजिए, बैंडविड्थ बढ़वा लीजिए, आप ये सब चीज़ देखिए, एसएसडी होना चाहिए, खैर अब तो सब एसएसडी ही दे रहे हैं, तो अब आपको प्लान अपग्रेड करना, किसी का मतलब इन्फॉर्मेशन या मेल आने की ज़रूरत नहीं है कि आपका जो है बैंडविड्थ ख़त्म हो रहा है, आपके पास पैसा आया, आप इन्वेस्ट कर दो पैसा को।
हम्म हम्म, बिल्कुल। आप अपग्रेड कर सकते हो। हम्म हम्म। हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म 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 ओके।
तो भाई एक चीज़ और मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि देखो जब हम आर्टिकल लिखते हैं तो आपको पता है कि हम ऑन पेज एसईओ पे बहुत फोकस करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो ऑन पेज एसईओ में बहुत लोगों के मन में कंफ्यूजन होती है कि भाई कीवर्ड बार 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 उल्टी सीधी जगह डालते रहते हैं, जो कीवर्ड स्टफिंग होती है, आज भी बहुत सारे लोग कर रहे हैं।
स्टफिंग हम्म हम्म
बिल्कुल आर्टिकल लिखना स्टार्ट करेंगे, वहीं पे कीवर्ड को पेस्ट कर देंगे और उसके बाद लिखना शुरू करेंगे।
हम्म हम्म।
तो मैं आपसे एक बार रिक्वेस्ट करूंगा, आप जैसे आर्टिकल लिखते हो तो आपके अकॉर्डिंग आपकी ऑन पेज एसईओ की क्या चेकलिस्ट होती है, मेन मेन पॉइंट्स कि मैं यहाँ यहाँ पे लगाना पसंद करता हूँ, तो जो भी आपकी चेकलिस्ट है एक बार शेयर करो भाई ऑडियंस के साथ।
मैं चलिए चलिए। हाँ मैं बताता हूँ। सबसे ज़्यादा गलती अभी भी मैं एक्सपीरियंस फील किया हूँ, मैं अपने आप में अनुभव लिया हूँ और एक्सपेरिमेंट कर भी रहा हूँ।
हम्म, हम्म।
कुछ पे डायरेक्ट कीवर्ड उठाता हूँ, डालता हूँ कि क्या अभी भी गूगल इस चीज़ को ले रहा है।
हम्म,
अब मैं फील क्या किया हूँ, एक्सपीरियंस ये लिया हूँ कि अब गूगल के पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कह सकते हैं कि पावर जो है ना इतना ज़्यादा एडवांस हो गया है ना कि वो आप कुछ भी लिखिए समझ जाएगा कि इस कीवर्ड के लिए है यहाँ पे।
हम्म, हम्म, हम्म,
ये बात आप फील किए हैं?
बिल्कुल। हाँ बिल्कुल।
ठीक है। तो अब आपको एक ही कीवर्ड को ज़्यादा बार नहीं लिखना है, आपको देखना है कि जिस कीवर्ड को टारगेट कर रहे हैं उससे रिलेवेंट और कौन-कौन सा कीवर्ड है, उसको आप एक सीट में या गूगल सीट में जो है ना आप एक बना लीजिए चेकलिस्ट में कि मुझे ये मिनिमम तीन कीवर्ड है ना इसके रिलेटेड रिलेवेंट कीवर्ड उसमें ऐड करना है।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म,
और टाइटल जो है वो आपको एक तरह से टाइटल पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा कि एक तरह से टाइटल जनरेटर भी बहुत सारे आते हैं, एआई के टूल्स यूज कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
और जब वो टाइटल जनरेट हो जाए फिर आप देखिए कि यहाँ पे मेरा सीटीआर बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा।
हम्म,
लोग क्या करते हैं, कीवर्ड को उठाए एग्जैक्ट और टाइटल में डाल दिए और छोड़ दिए।
हम्म, हम्म, हम्म,
अब वो काम उतना ज़्यादा नहीं कर रहा है जो पहले ऐसा करता था। ये पहला आपको देखना है कि ज़्यादा से ज़्यादा कीवर्ड यहाँ पे नहीं हो, नहीं तो गूगल समझ जाएगा कि ये स्टफिंग कर रहा है।
बिल्कुल।
ठीक।
बिल्कुल।
दूसरा आपको देखना है कि आपका इंटरनल लिंकिंग है या नहीं है, है ना।
हम्म, हम्म, हम्म,
इसके बाद तीसरा देखना है कि आप जो है, आप जो भी मान लीजिए blog आर्टिकल लिख रहे हैं, जिस टॉपिक के बारे में लिख रहे हैं, एक्सटर्नल आर्टिकल डाल रहे हैं या नहीं डाल रहे हैं।
हम्म,
अब हो ये रहा है कि लोग क्या करते हैं, सोचते हैं एक्सटर्नल आर्टिकल मैं डालूंगा ना तो अगले के पास एक बैकलिंक चला जाएगा, है ना।
ओके। हम्म, हम्म,
देखिए ये सोच बनते जा रहा है कुछ ब्लॉगर का। नहीं, ऐसा नहीं है,
हाँ, लोग लोग ये सोचते हैं कि मैं किसी को लिंक क्यों दूं।
नहीं। अब मैं बताता हूँ, अगर रिलेटेड की मान लीजिए रिलेटेड कोई टॉपिक पोस्ट लिखे हैं और उससे रिलेटेड सच में कोई दूसरा वेबसाइट blog कुछ है, कोई पेज है, उसको आप लिंक देते हैं ना तो गूगल इसको ख़राब नहीं बढ़िया मानता है।
हम्म, हम्म,
इसको एक रियल लाइफ प्रैक्टिकल में बताता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म
अगर आप रिसर्च पेपर मान लीजिए जा रहे हैं, कोई पेपर मान लीजिए आप सबमिट कर रहे हैं और आप किसी मान लीजिए कि अपने जो फैकल्टी है या जो आपको गाइड किए हैं उसका नाम अगर रेफरेंस में नहीं डाल रहे हैं ना, तो आपको सबसे ज़्यादा स्वार्थी माना जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
ये पॉसिबल ही नहीं है कि बिना हेल्प का जो है अब आप आगे काम कर लिए हैं।
ओके, तो आपके अकॉर्डिंग एक्सटर्नल लिंक्स भी ज़रूरी है आर्टिकल में।
यही चीज़ गूगल, हाँ एकदम एकदम मैं ये फील किया हूँ।
ले ओके, लेकिन मैं एक चीज़ यहाँ पे बोलना चाहूँगा भाई, ज़बरदस्ती मत घुसाना, जहाँ पे बनता हो वहाँ करना है।
ज़बरदस्ती <laughs> मैं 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 एक चीज़ सीक्रेट बात बताऊँ, सबसे बढ़िया चीज़ मैं यूज़ करता हूँ।
हाँ जी।
आप ना विकी विकीपीडिया का लिंक उठाइए, ठीक है, जो भी टॉपिक है अगर एक्सटर्नल डालना है बस वहाँ से उठा के दे दीजिए, दूसरे का गया भी नहीं।
ओके। ओके। हम्म ओके। हम्म
विकीपीडिया अपने आप में तो बड़ा है ही, कोई दिक्कत नहीं होगा।
हम्म तो
लेकिन ज़बरदस्ती कहीं नहीं, ज़बरदस्ती तो गलती से भी नहीं।
ओके ओके। ओके, तो भाई आपने तीन चीज़ें तो बताई, टाइटल हो गया जिस पे सबसे ज़्यादा मेहनत करनी, और क्यों ना करें क्योंकि सबसे पहले दिखता ही टाइटल है। अगर मैं आपको छोटी सी भाषा में समझाऊं, अगर आप कोई अपना प्रोडक्ट बनाते हो और जो उसकी पैकेजिंग है वो टाइटल होती है, अगर पैकेजिंग बोरिंग होगी तो लोग उसको मार्केट में देखेंगे और उनको नहीं पसंद आएगा, चाहे क्वालिटी बहुत अच्छी है अंदर लेकिन पैकेजिंग अच्छी नहीं है तो नहीं खरीदेंगे, आपकी सेल्स नहीं आएंगी।
राइट, हम्म हम्म सही बात है।
तो ऐसे ही टाइटल दिखेगा आपका बिल्कुल गूगल पे, सबसे पहले कोई सर्च करेगा, रैंक कर रहा है, टाइटल दिखा, अट्रैक्टिव नहीं लगा, आई कैची नहीं लगा, तो कोई क्लिक नहीं करेगा, जो कि 90% ब्लॉगर्स की प्रॉब्लम होती है कि सर रैंक कर रहा है, इंप्रेशंस आ रहे हैं, क्लिक नहीं आ रहा है।
हम्म हम्म
टाइटल पे मेहनत करो।
राइट राइट।
उसके बाद आपने बताया इंटरनल लिंकिंग, एक्सटर्नल लिंकिंग, इसके बाद और कौन-कौन सी ऑन पेज एसईओ में आप चीज़ें फॉलो करते हो?
इमेज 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 ऑप्टिमाइजेशन भी ज़रूरी है। जिस समय आप लिख रहे हैं अल्ट टैग लगाइए, कीवर्ड मैं कीवर्ड यूज कर लेता हूँ लेकिन थोड़ा सा और बढ़ के उसमें लिख देता हूँ।
ओके। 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 हम्म
जिस समय आप पब्लिश कर रहे हैं ना, जिस समय पब्लिश कर रहे हैं आपको देखना है कि मेटा डिस्क्रिप्शन सही से लिखे हैं या नहीं लिखे हैं।
हम्म ओके।
मेटा डिस्क्रिप्शन भी बहुत ज़रूरी है।
हम्म
आप ओवरऑल जो है मेटा डिस्क्रिप्शन या मेटा टैग जितने भी है आप बता रहे हैं कि सर्च इंजन में जब आएगा तो उसमें क्या-क्या दिखेगा, लोग वहाँ देख हम्म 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 तो ये चीज़ आपको देखना है, टाइटल टैग भी देखना है आपको।
हम्म हम्म बस तीन चीज़ें होती हैं। हम्म हम्म
अंदर जब आर्टिकल लिख रहे हैं तो आपको हेडलाइंस को बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना है। H one, H two, H three ये सब है ना, आपको देखना है।
okay. हम्म ओके।
अगर कोई ऐसा टॉपिक है जहाँ पे लिस्ट बन सकता है तो आप लिस्ट बनाइए।
हम्म
तो यहाँ पे आपको लिस्ट वाले जितने जो पोस्ट होते हैं उसको एकदम केयरफुली अच्छे से लिस्ट बनाइए।
हम्म
उसमें बुलेट वाला जो होता है, आपको wordpress है तो इसमें बहुत ही आसानी से आपको लिस्ट बन जाएगा, तैयार हो जाएगा। और इस पोस्ट को जो गूगल ना ज़्यादा से ज़्यादा आजकल रिकमेंड कर रहा है, क्योंकि लोग जो है इस टाइप के कंटेंट खोज रहे हैं, खोज रहे हैं तो उसको आसानी हो रहा है, आसानी हो रहा है तो वो जल्दी से आपको दिखा रहा है।
बिल्कुल। हम्म
तो गौर करिएगा एक चीज़, आप सेम आर्टिकल को डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल में लिख सकते हैं।
हम्म
अगर आपका फॉर्मेट अच्छा है ना तो हो सकता है गूगल आपको जल्दी रैंक भी कर दे, ये भी बेनिफिट पहुंचा सकता है।
हम्म
थोड़ा सा यूनिक स्टाइल करिए। हाँ, एक चीज़ मैं आपको आर्टिकल लिखने में कह रहा हूँ, अपने दिल से लिखिएगा आर्टिकल।
ओके।
ऐसा नहीं है कि एआई जनरेटर वाला टूल्स उठाइएगा और इसके बाद आर्टिकल लिख डालिएगा, ये गलती मत करिएगा। चलिए,
बिल्कुल, बिल्कुल। तो भाई थैंक यू, आपने बहुत सारी चीज़ें हमारी ऑडियंस को क्लियर करी। तो जाते जाते मैं आपसे सिर्फ एक चीज़ रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आज के टाइम पे कोई भी blogging स्टार्ट कर रहा है तो आपको क्या उनको सजेस्ट करोगे कि एक होता है ना अपनी एडवाइस देना, तो आप क्या एडवाइस करना चाहोगे कि जिससे उनको सक्सेस मिल सके? तो कुछ ब्रीफ में हमारे इस पूरे Podcast का निचोड़ आप हमारी ऑडियंस को दें।
सीधी सी बात, आपको नए ब्लॉगर blog शुरू कर रहे हैं, आपको एसईओ सीखना पड़ेगा और एसईओ सीखने के लिए कहीं पैसा देने की ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल।
दूसरा, ये जो मोटिवेशन टाइप का वीडियो आप देख रहे हैं ना, रोज़ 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 आ रहा है आपके सामने, इतना पैसा वो पैसा, ये दिमाग से हटा दीजिए।
हम्म,
सिर्फ दिमाग में रखिए पैसा आएगा, और पैसा आएगा आपके मेहनत से, किसी का मोटिवेशन देखने से नहीं।
हम्म, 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 हम्म,
इनफैक्ट मेरा ही अगर कोई वीडियो है और मोटिवेशन वाला अगर मिल जाता है या राहुल भाई का, तो मैं कहूँगा बार बार देखने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म,
हाँ, काम का चीज़ है, आप देखिए कि उसमें ये क्या इम्प्लीमेंट किया है, टेक्निकल चीज़ क्या है, क्या क्या चीज़ जो है इम्प्लीमेंट करेंगे तो वो मेरे लिए बेनिफिट पहुंचाएगा, और आपको हमेशा बेनिफिट पहुंचाएगा गूगल ही पहुंचाएगा, बाकी कोई नहीं पहुंचाएगा।
काम हो सकता है। हम्म, हम्म, हम्म,
आपका blog और गूगल और उधर एड नेटवर्क, एड नेटवर्क वाले पैसा देंगे, गूगल वाले आपको ट्रैफिक देंगे, और ट्रैफिक देंगे तभी जब उसके गाइडलाइंस के अनुसार चलना पड़ेगा।
बिल्कुल। हम्म,
गाइडलाइंस के चलने का मतलब है कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन सीखना। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन सीखना है तो आपको जो लोग सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन सिखा रहे हैं सबसे एकदम जो है एक्सपीरियंस लेते चलिए। बहुत सारे blog हैं, जो भी लेटेस्ट अपडेट आता है, जो आपने जैसे सर्च इंजन जर्नल हो गया एट्सेट्रा, बहुत सारे आपको वेबसाइट मिल जाएंगे, उसके न्यूज़ लेटर को सब्सक्राइब करके रखिए।
हम्म, हम्म, हम्म,
जो अपडेट आता है उसके अनुसार से अपने blog को मतलब उसमें चेंजिंग करके और उसके अनुसार से इम्प्लीमेंट कर दीजिए वहाँ पे।
हम्म, बिल्कुल।
ये चीज़ ध्यान में रखिए, आप टेंशन फ्री रहिएगा, ट्रैफिक आता रहेगा, पैसा कमाते रहेंगे।
हम्म, हम्म, ओके, तो भाई मैं एक चीज़ लास्ट में मैं खुद बोलना चाहूँगा और उस पर आपकी मैं राय जानना चाहूँगा, क्या ये सही है या गलत है। देखो, मैं जिस तरीके से काम करता हूँ, सभी का अपना तरीका होता है। मैं बोलता हूँ कि जहाँ से भी आपको जानकारी मिलती है आप सीखो। तो मेरा ये मानना है कि अगर मैं किसी टॉपिक पे blog बनाता हूँ और एक छोटा सा टॉपिक मैंने लिया, जैसे कि कल मैंने एक वीडियो भी डाला था, उसमें हमने आईफोन फोटोग्राफी टिप्स से रिलेटेड एक blog था जो सिर्फ आईफोन में कैसे आप अच्छे फोटोज़ ले सकते हो इसके ऊपर ट्रिप देते हैं।
सही बात।
तो एक micro, micro to micro niche हो गया।
हम्म
तो मेरा ये मानना है कि अगर हम बिल्कुल छोटा सा कोई माइक्रो निच लेते हैं और बिना गूगल की अपडेट्स को देखे, बिना किसी चीज़ को देखे, मतलब फ्री माइंड होके, हमारा मोटिव रहता है कि भाई हमने एक टॉपिक ले लिया, उस टॉपिक से रिलेटेड मार्केट में लोगों को जो जो प्रॉब्लम्स हैं, जो जो लोग गूगल पे सर्च करते हैं, उसकी वेल रिसर्च करके पूरा डिटेल में इन डेप्थ नॉलेज मैं अपने blog पे डाल रहा हूँ।
हम्म हम्म हम्म
कॉन्टीन्यूसली एक डेढ़ साल तक काम करता रहता हूँ, ना मैं कोई अपडेट देख रहा हूँ, ना मैं कुछ कर रहा हूँ, बस मैं मेहनत कर रहा हूँ अपने काम के ऊपर।
अगर मैं ये चीज़ करूंगा ना दिल लगा के और कुछ नहीं करूंगा तो मुझे कोई अपडेट अफेक्ट नहीं कर पाएगी और कोई भी दुनिया की चीज़ मुझे अपने blog को रोक नहीं पाएगी, मेरे blog को। ये मैंने खुद फील किया है। तो मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाहूँगा, क्या भाई इस मेंटेलिटी को लेकर कोई न्यू ब्लॉगर काम करता है, क्या उसे सक्सेस मिलेगी या नहीं मिलेगी?
इसका जवाब सीधे हाँ कह दूँ, लोग सेटिस्फाई नहीं होंगे।
ओके।
तर्क के साथ दूंगा, सेटिस्फाई हो जाएंगे।
हम्म हम्म
सीधी सी बात है, अगर आप शुरू से ईमानदार है तो दुनिया का जितना कानून बनता है ना, मतलब गूगल का जो अपडेट है एक कानून ही है, जो भी कानून है ना वो जो सही है उस चीज़ के लिए कोशिश करता है कि जो सही से सही, जो कहता है ना न्याय देने की बात होती है, वही चीज़ है।
हम्म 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 हम्म
अगर शुरू से आप ईमानदार हैं तो आपको किस बात का डर है?
हम्म बिल्कुल
कौन गूगल और कौन बिंग और कौन सर्च इंजन?
बिल्कुल।
आप गलती कर नहीं रहे हैं। आप मान लीजिए कि कीवर्ड को बार बार डाल ही नहीं रहे, मतलब आपने गलती नहीं किया, तो जितने भी अपडेट आएंगे आपको क्या बिगाड़ लेगा?
हम्म हम्म बिल्कुल।
डर तब लगेगा ना जब आप गलती कर रहे हैं।
सही बात है। हम्म
गाइडलाइंस पे तब चलना है ना जब आपको पता है कि हम शॉर्ट टर्म में ना वो मोटिवेशन वाला के कारण जो है पैसा कमाने के चक्कर में तुरंत मैं कमा लूँ, उस चक्कर में बाद में दूसरा कानून बन के आया, मतलब कि एसईओ अपडेट आया, गूगल ने अपडेट किया और पेनलाइज हो गया वेबसाइट।
हम्म हम्म हम्म
अगर आप शुरू से सही है, जैसे आपने बताया कि ईमानदारी से काम कर रहे हैं, जब ईमानदारी से आप कर रहे हैं तो जितना भी अपडेट आना होगा आएगा, सब झेल लेगा।
हम्म
लॉन्ग टर्म में खेल लीजिए।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। तो अजय भाई थैंक यू सो मच, आपने अपना समय दिया और हमारी <laughs> मोस्ट वेलकम भाई, आपने हमारी ऑडियंस को बहुत मोटिवेट किया blogging के लिए और उनको उन चीज़ों के बारे में बताया जिनसे अगर आप फॉलो करते हो तो आप blogging में सफल हो सकते हो। तो दोस्तों आई होप सो आपने इस Podcast से बहुत कुछ सीखा होगा। तो जो हमारे गेस्ट थे वो एक यूट्यूबर हैं, अपने यूट्यूब पे काफ़ी चीज़ों पे वीडियोस डालते हैं। अगर आप चाहो उनका चैनल चेकआउट कर सकते हो। और इसके साथ ही जाते जाते मैं आपको बोलना चाहूँगा भाई, लाइफ में मेहनत करना शुरू करो। लाइफ बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ऐसे ही वेस्ट मत करो। अगर आपने blogging शुरू कर दी है ना, बहुत ही खूबसूरत, एक बहुत ही प्यारा फील्ड है blogging. जस्ट आपको चीज़ों को सीखना है। आप एक चीज़ सोच के देखो, blogging से जब हज़ार लोग पैसा कमा रहे हैं और आप नहीं कमा रहे हो तो इसमें गलती blogging की थोड़ी है, गलती आपकी है, क्योंकि आप चीज़ों को ढंग से नहीं समझ रहे हो। अगर आप कॉलेज में जाते हो, ढंग से पढ़ते नहीं हो, आपने कॉलेज में फीस पे करी और जब डिग्री हो जाती है आपने ढंग से नहीं करी, तो आप ये नहीं बोलोगे ना कि भाई इस कॉलेज से मैंने डिग्री करी, इतना पैसा दिया और मैं आज के टाइम पे कुछ नहीं कर रहा हूँ। गलती आपकी है। और जबकि आप ही की क्लास के बहुत ऐसे बच्चे होंगे जो अच्छी पोजीशंस पे आप बैठे हैं, लाखों कमा रहे हैं। गलती किसकी? सेम कॉलेज से पढ़ने के बाद आप ही की निकलेगी। तो इसीलिए बोलता हूँ भाई, मेहनत करो और चीज़ों को सीखो, उसके बाद सक्सेस जरूर मिलेगी। तो चलिए मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मेहनत करते रहो, लाइफ में सक्सेस जरूर मिलेगी, बस कभी भी हार मत मानना। जय श्री राम।